नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जियोती का लौजिया आज की टॉप टेंग की ओर रुख करने से पहले आए नज़र डालते हैं उनकी हेड्लाइन्स पर केंदर सरकार ने लॉंच की अग्रीपत भरती योजना बसपा सपा और निर्दलय विधायक बिजेपी में शामे भाजबा की महिला मुश्लिम पार्षत का इस्तिफा पार्डबेर में आफ़त की बारिश चीन भी पैगंबर विवाद में भूटा रूसी सेना ने यूगरेन में मनाया रूसीवर शरार्थी तत्वों के बहकाने पर पुलिस पर किया गया हमला पुशी नगर में बड़ा सड़क हादसा दिल्ली में चार दिन तक बारिश की संभावना सामने आई सल्मान खान को धंकी देने के पीछे की कहानी ये भी आज की मुख्य खबरों की हेडलाइन अब खबरों को विस्तार से देखते हैं रक्षा मंत्राले ने सेना भर्ती प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया है सेना भर्ती के लिए सरकार की ओर से अगनिपत भर्ती योजना को लॉंच किया गया है इस मौकी पर केंद्रे रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने बताया कि इसके तहट सेना में चार साल के लिए अगनी विरों यानी युवाओं की भर्ती की जाएगी राश्ट्यपती चुनाव से पहले मध्यप्रदेश में विपक्ष की तीन विधायक भाश्पा में शामिल हुए है इनमें बस्पा विधायक संजीब सी, सपा विधायक बबलू शुकला और निर्दले विधायक विक्रम राना ने भाश्पा की सद्यस्ता लिए है पैगंबर मुहम्मद पन उपर सर्मा की टिपड़ी के विरोध में राजिस्पान भाश्पा की एक महिला पार्षद ने पार्टी से इस्तिफा दे दिया है तब सुम मिर्जा कोटा में वाट 14 की पार्षद है उन्होंने पार्टी प्रदेश अद्यक्ष सतीश पुनिया और जिला अद्यक्ष कृष्णा कुमार सोनी को इस्तिफा भेजा है प्रदेश वास्यों को मित्थी की प्रीमांसूर की बारिश कर्मी से निजात दिलाएगी लेकिन बार्डमेर में बारिश आफत ने कराए बार्डमेर के चोहटन कस्वे सहिट सरणी गाउं में मौसम ने करवट ली और मुसलाधार बरसाद का दौर शुरू हो गया मुसलाधार बारिश से निजली बस्तियों में पानी भर गया और सडके जल मगन हो गए पहाडियों से तेज बहाग के साथ आए पानी में कई वाहन बहते नजर आए बैगंबर मोहमत के खिलाब भारते जंता पार्टी के दो निलंबित पदादिकारियों की विवादास पर टिपड़ी के बाद शुरू हुए विरोत और बयानबाजी की आँच अब चीन तक पहुँच गई है चीन ने इस मामले में अपनी प्रतिक लिया दी चीन ने बैगंबर विवाद को लेकर कहा कि वैं मानता है कि अलग-अलग सब्यताओं धर्मों को एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए और बराबरी के इस तर पर साथ रहना चाहिए रूसी उक्रेण युद के 110 पे दिन रूस के कबदे बाले तक्षुनी उक्रेण में क्रेमलिन तवारा तैनात असरों ने रूस दिवस मनाया रूसी असरों ने मैलितो पोल शहर में उन निवासियों को रूसी पास्पोर्ट भी जारी करना शुरू करती है अटाला में जुमे की नमास के बाद हिंसा यूही नहीं बढ़की थी इसके लिए ना सिर्फ पहले से साजी शची गई थी बलकि मौके पर भी जानबूच कर उपसाने वाली कुछ ऐसी बाते की गई जिससे भीड हमलावर हो जाए कुछ शरार्ती तत्वों ने खास्तोर पर पुलिस को निशाना बनाने को कहा था इससे उगदर्वी और उग्र हो गए और पत्थर के साथ बं बोलिया भी चलानी शुरू कर दो उत्रप्रदेश के कुछी नगर जिले में देडराथ बड़ा सड़क हाथा हुआ हाथसे में तीन मजदूरों की मौत हो गई जबकि पचास से जादा घायल हो गए घायलों को सपताल में भड़ती कर आए गया है वहां से कक्सिस की हालत संभीर देखते हुए जिला सपताल के लिए रैफर कर दिया दिल्ले में बीटे कई दिनों से गर्मी वालू के प्रकोप से राहत नहीं मिल रही है सुबार को भी तेज गर्मी वालू का सितम जारी रहा हाला कि बुदवार से हलकी पारिश रहत लेकर आ सकती है बुदवार से शनिवार तक पारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है ऐसे ही ताजातरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारी साथ